फ्रेंट्स आज हम दूद और ब्रेट से एक रेसिपी बनाएंगे जो कि मार्केट से लाना बहुत ही मेरे चैनल माही खाना खजाना में वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो पर लाइक शेयर कमेंट कीजिए चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ बैल आइकन दवाना मत भूलिए ताकि मेरी अगली वीडियो को नोटिफिकेशन जट से आपके पास पह प्राइब करहते हैं या अपके घर में बेट बचे होए रखें या ब्रेट क्रम्स रखें आप उससे वी इस रेसिटी को इजीली बना सकते हैं अब इन ब्रेट्स को हम क्या करेंगे इने छोटे-छोटे टुकडो में हम तोड़ लेंगे हमें इसका जो किसा वाला पार्ट ह वो भी यूज़ करना है इसको हमें अलग नहीं करना है तो हम पूरी सारी ब्रेट्स को इसी तरह से छोटे-छोटे टुकडों में तोड लेंगे इस रेसेपी में ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको ताजे ही ब्रेट यूज़ करने है आपके पास कुछ बच्चेवे ब्रेट रखेंगे आप उनका यूज़ करके भी यह रेसेपी बना सकते है तो फ्रेंट्स यह देखें मैंने सारे ब्रेट्स को अच्छे से तोड लिया है मैं इन ब्रेट्स को साइड में रखेंगे और में गैस की थराफ और गैस पे गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे और कढ़ाई में एक कप चीनि अइड़ करेंगे और आब हम इस चीनी का कैरमल बनाएंगे चीनी को अच्छे से मैल्ट होने देंगे यह दएखिए हमारी तीनी दीडीय कैमल केने मैलों होने लगे गशिकर कलनेैं हैं 555 गषंप होने इसकी को सब्सक्रार करें हमारी जल्दी की इन श्की क्राइल के करब के तैयार हो जाए कि ग्स की फ्रेंग को मनियुम रखेंग कि घंक को हम ज़्यादा हाइ नहीं करेंगे तो फ्रेंट्स यह देखे हमारी चीनी दीड़े-दीडрे मैल्ट होने लगी है और हमारी पूरी चीनी अच्छे से मैल्ठ हो गई इसको थोड़ी देर ऐसे ही चलाते रहेंगे यह देखे हमारी चीनी का कलर भी चेंज वो गया है हमारा केरमल बनके तयार है अब हम इस स्टेज में इसमें कब दूदेट करेंगे और इसको केरमल के साथ अच्छे से मेंट करेंगे क्योंकि दूद थंडा है और केरमल गरम है गैस की फ्लेम को बिल्कुल कम ही रखेंगे और केरमल को दूद में अच्छी से मिलाते रहेंगे जब तक हमारा केरमल दूद में अच्छी से मेल्ट नहीं हो जाता इस तरह से अगर हम कोई मिठाई बना के हैं तो वो बहुत ही टेस्टी बनती है अब हम इसमें तीन कप दूद और एट करेंगे लगबग हमें एक लिटर दूद के आजपास इस मिठाई में दूद लगेगा यह लीजे हमने कडाई में दूद को एट कर दिया है अब हम इसको अच्छे से चलाते रहेंगे फ्रेंट्स यहाँ पे आप किसी भी दूद का इस्तमाल कर सकते हैं मार्केट में जो अमूल बगरा के दूद आते हैं उस दूद का भी आप इस्तमाल आसानी से कर सकते हैं बस ऐसा किजिए क्यों दूद की मलाई को अलग मत किजिए और आप सीधे चाहे दूद को से भी ये रेसिपी बना सकते हैं दूद को बॉइल करने की ज़रूद भी नहीं है अब हम इसको अच्छे से चलाते रहेंगे ताकि हमारा जो केरमल है वो दूद के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएं आप देख रहे हैं केरमल जैसे जैसे दूद के साथ मिक्स हो रहा है वैसे वैसे हमारे दूद का कलर चेंज होता जा रहा है कि हमारे दूद में अच्छे से बॉइल आने लगा है और दूद में एक अच्छता कलर भी आ गया है अब हम इसमें ब्रेट कुंद्ट डाल देंगे और अब हम इसको पकाना है इसे अच्छे से mix करेंगे और हमें इसे धीरे-धीरे दबाते हुए पका लेना है ताकि हमारे जो bread crumbs हैं वो अच्छे से दूद में mix हो जाए और हमें इसे दबाते हुए पकाना है ताकि इसमें जो bread crumbs है, bread के मोटे-मोटे pieces हैं वो अच्छे से mix हो जाए एक दूसरे के साथ और एक अच्छा सा पेस्ट हमारा बनके तैयार हो जाए जब हम इसको पका रहे होंगे तो हमें थूड़ा सा इसको दबाते हुए पकाना है ताकि अच्छे से मैस हो जाए और इसमें बिल्कुल भी लंस ना रहें यह देखे फ्रेंट्स यह अच्छे से मैस होने लगा है और बहु यहाँ पर इसमें एक से दो चमच निम्बुकर रस एड़ कर देंगे आप चाहे तो सिप्तिक एसिड भी यूज़ कर सकते हैं दोनों का काम भी बराबर होता है अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे फ्रेंट्स निम्बुकर रस दानले से क्या होगा हमारी जो मिठाई है इसमें दाने बनेंगे यह बिल्कुल चिपचिपा नहीं बनेगा थोड़ा सा बिखरा हुआ बनेगा अब हम इस स्टेज में पाइनपल फ्लेवर यूज़ करेंगे आप चाहे तो इसमें चोकलेट फ्लेवर भी आड़ कर सकते हैं लेकिन बच्चों को पाइनपल फ्लेवर बहुत पसंद आता है इसलिए मैंने पाइनपल फ्लेवर इसमें एड़ कर दिया है चोकलेट फ्लेवर डालने के लिए आप क्या कीजिए इसमें कॉफी पॉडर एड़ कर सकते हैं तो उससे भी आपका फ्लेवर बहुत ही अच्छा जाएगा सबसे जरूड़ी बात यह है च यह देखें यह अच्छे से मिक्स हो गया है अब हम क्या करेंगे अब हम इसमें दो चमच घी एक करेंगे इसमें अभी तक ना घी ना रिपाइंट कुछ एड़ में किया है सिर्फ दो चमच घी हमें इसमें एक करना है ताकि हमारी मिठाई चिपके नहीं और मिठाई देसी आज़ी एड़ करने से इस मिठाई का फ्लेवर और भी ज्यादा अच्छा हो जाता है इसको मिक्स करेंगे इसको बहुत जल्दी बन जाते हैं बहुत इसली बन जाती है बच्चों बड़ो सभी को बहुत पसंद आती है यह देखें फैंट्स हमने देशी की के साथ अपने इस लीजे और उसको एड़ कर दीजे फिर हम इसको आचछे से मिक्स करेंगे फ्रेंट्स यह अच्छे से मिक्स हो गया है अब हम इसे एक मिनट के लिए अच्छे से और पकाएंगे यह इसने अअपना तलन चोन ना सुरू कर दिया यह बस हमें इसी सेस तक इसको ले कि आना था पकाते होएं अब हम गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और इसे थलका सा थंडा होने देंगे इतने ये थंडा हो रहा है इतने हमें केक थीन को ऑईल से काले हैं केक तिन को डीले गर Fire एकम लिएक बारन का जाए है आप चाहें तो रिफाइन से भी ग्रीस कर सकते हैं उसके आज जो हमारा फूट बाप पेपर आता है उसको हम अपने केक टिन में रख देंगे और फिर हम मिक्षर बना के रखा है उसको केक टिन में अच्छी से टांसवर करेंगे फ्रेंट्स यह देखिए मैंने पूरा मिक्षर केक टिन में टांसवर कर दिया है इसको अपने स्पेचुलर से अच्छे से एक बराबर कर देंगे अगर हमारी स्पेचुलर से अच्छे से नहीं हो रहा है तो इसको दो तीन बार हम कैप करेंगे ये एक समान रूप में आ गया है अगर आपके पास केक तिन नहीं है तो आपके पास बच्चों के लंच वोक्स तो होंगे आप इस बेटर को उसमें बिभरके 2-3 घंटे के लिए सेट होने के लिए फ्रीज में रख दीजिए या फिर बाहरी छोड़ देगे ऐसे ही इसली सेट हो जाएगा तो अब हम इस बेटर को फ्रीज में रखते हैं और 2-3 घंटे के बाद चेक करते हैं फ्रेंट्स ये देखे हमारा जो केक था वो जम के सेट हो गया है हमने इसे 2-3 घंटे के लिए फ्रीज में रखा था अब हम एक नाइफ लेंगे और नाइफ से इसके सारे और इसे धीरे से निकाल लेंगे ये देखे हमारा केक अच्छे से बनके तयार हो गया है और हमारा जो प्रेपिंग पिपर था वो हमारी केक तिन में ही रह रहा है अब हम इसके कटिंग करते हैं आप इसको किसी वी शेप में काट सकते हैं फ्रेंड्स यह देखे यह बहुती सॉफ्ट बना यह और इसमें आप जालियाँ भी देख रहा है तो यह इसका जो टेक्चर ए वो भी बहुत अच्छा है तो फ्रेंड्स यह लीजिए जो बजार से हम ब्रेटमिया का केक लाते हैं कुकी внत वाला वो बन अच्छा लगा तो फ्लीज वीडियो पर कमेंट जरूर किये जिए और अपने बच्चे को ये ब्रिटानिया के जैसा केक घर में ही बना के खिलाईए तो फ्रेंड्स कल फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ थैंक यू बाबाई